Welcome student you to my channel S N K coaching में आपका स्वागत है। आइए आज हम लोग समझते हैं कि हमारे भारत में हिंदी दिवस कब से शुरुआत हुआ और कैसे लोग मनाते हैं। चलिए देखिए, अगर बात करेंगे भारत में राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया गया, अब यहाँ देखेंगे कि 14 सितंबर को 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं राष्ट्रीय। अब हमारे देश में, भारत देश में हिंदी को कब मनाते हैं तो 14 सितंबर को। आखिर में देखिए, इसी दिन संविधान सभा ने हिंदी भाषा को आधिकारिक भाषा प्रदान की थी, आधिकारिक भाषा। अब यहाँ पर देखिए, 26 जनवरी 1950 को पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में ये प्रदान की गई थी। तो आप लोग जानिए, यहाँ से जानने योग्य बात है, पूछ दिया जाता है कभी-कभी कि राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाते हैं, तो 14 सितंबर को। अब यहाँ पर देखेंगे कि 10 जनवरी 1975 से स्टार्ट हुआ विश्व हिंदी दिवस। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो 10 जनवरी को। आखिर में ये क्यों मनाते हैं, तो क्योंकि उसी समय हमारे भारत के, भारत में हिंदी सम्मेलन जो हुआ था, कहाँ पर हुआ था, नागपुर में, नागपुर में हुआ था। उसी दिन से हम लोग क्या करने लगे, विश्व हिंदी दिवस के रूप में उसे प्रदान किए। अब यहाँ पर देखेंगे कि विश्व हिंदी सचिवालय कहाँ पर स्थित है, तो देखिए इसका हेडक्वार्टर जो है ना, तो पोर्ट लुइस में है। पोर्ट लुइस कहाँ पर है, तो मॉरिशस देश में है, मॉरिशस देश में स्थित है। अब यहाँ पर देखेंगे कि संविधान की अनुसूची आठ, अनुसूची नंबर आठ में 22 भाषा को शामिल किया गया है, 22 भाषा को शामिल किया गया है। अब इसमें देखिए क्लासिकल लैंग्वेज, जो शास्त्रीय, शास्त्रीय भाषा जो होती है उसकी संख्या कितनी होती है, तो छः है। क्या उसमें हिंदी को शामिल किया गया है? नहीं, इसको बाहर हिंदी को शामिल उसमें नहीं किया गया है, लेकिन क्लासिकल जो लैंग्वेज है उसकी संख्या कितनी होती है, छः होती है। राजभाषा का उल्लेख जो होता है भाग सत्रह में किया गया है, आर्टिकल नंबर तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन में उल्लेखित है। अब यहाँ पर देखेंगे कि तीन सौ तिरालीस में संघ की राजभाषा की चर्चा है इसमें। आप लोग को ये कैसा लगा, ये वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइबर करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।